एक बिद्धायक हैं नहायत इमानदार हैं दो बार से विद्धायक हैं उन्हें जूटे वा फर्जी केस में उनको नामजद किया गया और पुलिस उनकी जो है लड़के को चार दिन तक बिना किसी वज़ा के बैठाये और चार दिन बैठाये जाने के बाद उनके लड़के को कल यहां पर हाजिर किया उसके बाद हम लोगों ने कहा कि जब इस तरह से पुलिस परशाशन कर रही है कानून को ताख पर रख करके ना न्याला का सम्मान कर रही है ना कानून का सम्मान कर रही है तो हम लोगों ने आज जाहिद बेक को सोचा की न्याले में सलंडर करा दें। उनकी जमानत दर्खास पड़ गई, सलंडर दर्खास पड़ गई, वो सब लिखा जा चुका था। माननी विधायक जाहिद बेक बार एसोशेशन के कैमपस में जो ही घुष्टे हैं, वहां मैं मवजूद था, मजहर, सकील, उमीदते, तमाम उखील में थे, वहां पर पुलिस जो की अधिवक्ताओं की सुरच्छा के लिए तैनात है, वहां गेट पर की पुलिस वहां दो दरो जोगा थे, एक महीला पुलिस थी, और तीर और काॉस्टि बिल थे, उन लोगों ने चाहिद बेक को हम लोगों से खीचने की कोशिश किया, धक्का मुक्टी किया, हम लोग के साथ धक्का मुक्टी किया, हम लोग कहते रहे कि भाई, ये सरेंदर खड़ने जा रहे हैं, न्य यह पुलिस को के सामने ना तो न्याले की गरिमा है ना वकील की गरिमा है ना कानून की गरिमा है जो व्यक्ति एक गनप्रदीरी है न्याले में आ रहा है आत्मर्शंप्डबर करने के लिए न्याले का सम्मान करने के लिए आ रहा है अपनी बात न्याले में कहेगा और उसको पुलिस इस तरह से कर रहे हैं और यहीं देखिए एडिशनल यस्पी और शियो मैंने एडिशनल यस्पी को सबेरे कह दिया था 10 बज़े कि आप चिन्ता मत करिये माई आज वह सरेंडर करेंगे एडिशनल यस्पी को यह मालूम था कि वह सरेंडर होगा यहां वकील बैठते हैं अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें